Accounting no problem में आपका स्वागत है। मैं हूं आरती। Tally की इस वीडियो सीरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे कि purchase voucher क्या है और उसमें ट्रांजैक्शंस कैसे रिकॉर्ड करते हैं। आगे बढ़ने से पहले हम एक बार फिर से purchase voucher के बारे में बता देते हैं। जब विक्रय के लिए माल या मैन्युफैक्चरिंग के लिए कच्चे माल के रूप में कैश या क्रेडिट पर कोई माल खरीदा जाता है तो उस transaction को purchase voucher में रिकॉर्ड करते हैं। अभी तक के वीडियोस में हमने Tally में कंपनी बनाना, लेजर्स बनाना, स्टॉक ग्रुप्स बनाना, स्टॉक आइटम्स बनाना और इनसे संबंधित जो भी जरूरी था वो बताया। साथ ही रिसीट वाउचर, पेमेंट वाउचर और कॉन्ट्रा वाउचर में ट्रांजैक्शंस कैसे रिकॉर्ड करते हैं ये भी बताया। इसके बाद अब हम व्यापार के सबसे मुख्य कार्य परचेस, सेल और उसी के साथ डेबिट नोट और क्रेडिट नोट पर एक एक करके काम करने जा रहे हैं। इसके पहले रिसीट वाउचर, पेमेंट वाउचर और कॉन्ट्रा वाउचर में हमने टी आर और सी आर का उपयोग करते हुए एंट्रीज की थी और जैसा कि हमने आपको बताया था ये तीनों वाउचर्स कैश और बैंक से संबंधित होते हैं। अब हम जिन चार वाउचर्स यानी purchase voucher, sales voucher, debit note voucher और क्रेडिट नोट वाउचर पर काम करने जा रहे हैं, ये चारों मुख्यतया माल यानी गुड्स से संबंधित हैं। Tally ने इन चारों वाउचर्स में ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करने के लिए तीन मोड्स दिए हैं: voucher mode, item invoice mode और Account Invoice Mode. पहले हम इन तीनों को एक एक करके समझा देते हैं। यहाँ हमने Tally में वो कंपनी ओपन कर ली है जिसमें हम लगातार काम कर रहे थे। अभी हम गेटवे ऑफ Tally पर हैं। अकाउंटिंग वाउचर के लिए we press करें। अब यहाँ purchase voucher के लिए एफ नाइन प्रेस करेंगे। देखिए, ऐसा करते ही purchase voucher creation window आ गई है। आगे बढ़ने से पहले हम एफ इलेवन की सहायता से कुछ ऑप्शंस चेक कर लेते हैं। इनवॉइसिंग हेडिंग के अंतर्गत एनेबल इनवॉइसिंग ऑप्शन दिख रहा है। यदि ये ऑप्शन नो होगा तो आप इनवॉइस मोड में काम नहीं कर पाएंगे। तो यदि ये नो हो तो इसे यस कर दें और विंडो को एक्सेप्ट कर लें। यहाँ ये पहले से ही यस है तो हमें कोई चेंजेस नहीं करना है। हम एस्केप की से बाहर आ जाते हैं।
देखिए, राइट साइड में वर्टिकल बटन बार में एज वाउचर लिखा हुआ दिखाई पड़ रहा है और उसके आगे उसकी शॉर्टकट की वी और उसके नीचे दो अंडरलाइंस हैं, यानी Voucher Mode के लिए कंट्रोल और वी एक साथ प्रेस करना होगा। ऐसा करते ही जिस तरह से हमने पिछले ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड किए थे उसी तरह की डेबिट क्रेडिट वाली विंडो आ गई है। यदि आप Voucher Mode में ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। प्रायः Voucher Mode में ट्रांजैक्शंस तब रिकॉर्ड किए जाते हैं जब हमें इन्वेंट्री यानी स्टॉक आइटम्स का उपयोग नहीं करना होता है, जिसे हम आपको आगे की वीडियोस में समझाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमने आपको सोर्स डॉक्यूमेंट्स वाली वीडियो में इनवॉइस और कैश मेमो के बारे में बताया था। जब भी हम अपने व्यापार के लिए कोई खरीद करते हैं तो जिससे माल खरीदते हैं उससे यानी सप्लायर से बिल लेते हैं, जिसमें हमारा नाम पता होता है। उसी के साथ हमने क्या माल खरीदा उसकी डिटेल्स होती हैं और उस माल पर जो भी टैक्स जैसे जी एस टी आदि जो भी चार्ज किया गया हो उसकी भी डिटेल्स होती हैं। और इसी तरह प्रायः सभी बिल्स इनवॉइस फॉर्मेट में ही होते हैं। आप चाहें तो परचेज सेल्स के ट्रांजैक्शंस को Voucher Mode यानी डी आर और सी आर वाले वाउचर में रिकॉर्ड कर सकते हैं, पर वहां दो समस्याएं आएंगी। पहली, देखने और समझने में ज्यादा आसानी तब होती है जब हमारे पास सप्लायर्स के बिल जिस फॉर्मेट में आते हैं उसी में हम रिकॉर्ड करें, यानी इनवॉइस मोड में ही रिकॉर्ड करें। दूसरी ये कि Voucher Mode में जी एस टी, जिसके बारे में हम आगे समझेंगे, उसका कैलकुलेशन ऑटोमेटिक नहीं हो पाता, जबकि इनवॉइस मोड में ये अपने आप ही हो जाता है। अभी हमने जहां एज वाउचर देखा था, अब वहां एज इनवॉइस लिखा हुआ दिखाई पड़ रहा है। इनवॉइस मोड में जाने के लिए इस पर क्लिक करें या कंट्रोल और we press करें। ध्यान रखें, Voucher Mode से इनवॉइस मोड या इनवॉइस मोड से Voucher Mode में जाने के लिए शॉर्टकट है कंट्रोल और we keys. अभी हम आइटम इनवॉइस पर हैं। देखिए यहाँ नेम ऑफ आइटम लिखा हुआ है। यदि हम ऑल्टर और आई प्रेस करेंगे तो Accounting Invoice पर आ जाएंगे, जिसमें नेम ऑफ आइटम के स्थान पर पर्टिकुलर्स लिखा होगा। Accounting Invoice, जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, इसमें सिर्फ अकाउंट्स यानी लेजर्स का ही उपयोग किया जाता है। इस तरह के बिल में स्टॉक आइटम्स यानी इन्वेंट्री नहीं होती है। यदि आप कोई सर्विस के बिल का transaction रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आप इस तरह के अकाउंट इनवॉइस मोड का उपयोग कर सकते हैं। इसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे। हम जिस transaction को रिकॉर्ड करना चाहते हैं उसमें इन्वेंट्री है, इसलिए हम ऑल्टर और आई कीज को प्रेस करके आइटम इनवॉइस पर चलते हैं। हमेशा ध्यान रखें कि आप ऑल्टर और आई कीज से आइटम इनवॉइस से Accounting Invoice और यदि Accounting Invoice पर हैं तो आइटम इनवॉइस पर जा सकते हैं। हमारा पहला transaction है हमने सुनील एंटरप्राइजेस के cash memo number triple one तारीख एक जुलाई दो हज़ार बीस से सोनी टीवी बीस इंचेस वाले दस नग बीस हजार रुपए प्रति नग के हिसाब से और सोनी टीवी तीस इंचेस वाले दस नग तीस हजार रुपए प्रति नग के हिसाब से खरीदे, जिसका कुल बिल अमाउंट पांच लाख रुपए है। सप्लायर ने हमें इसका जो कैश मेमो दिया है वो हम आपको दिखा रहे हैं। इसी कैश मेमो के आधार पर हमें transaction रिकॉर्ड करना है। transaction रिकॉर्ड करने से पहले हमें बिल में कुछ महत्वपूर्ण बातें जरूर चेक करनी चाहिए, जैसे बिल में ऊपर की ओर सप्लायर का नाम हो, नीचे हमारा नाम हो। कई बार कैश मेमो की स्थिति में हमारे नाम के स्थान पर सिर्फ कैश मेमो भी लिखा होता है। बिल नंबर होना जरूरी है। यदि बिल नंबर नहीं है मतलब वो बिल ही नहीं है। बिल पर बिल की तारीख होना जरूरी है। विशेष तौर पर यह चेक करें कि तारीख, माह और वर्ष सही लिखा हो। ये भी चेक करें कि बिल कैश का है या क्रेडिट का। यदि कैश का है तो कैश के बारे में बिल में कहीं लिखा होना जरूरी है। जो भी आइटम्स खरीदे गए हों उनके नाम स्पष्ट रूप से लिखे हों। हमने मोटे तौर पर सभी डिटेल्स चेक कर ली हैं। आइए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए हमारे सामने purchase voucher creation window आ रही है। सबसे पहले एफ टू प्रेस करके जिस तारीख में transaction हुआ है वो तारीख टाइप करें। उसके बाद एंटर प्रेस करें। सप्लायर इनवॉइस में सप्लायर के कैश मेमो का जो नंबर है वो टाइप करना है। एंटर प्रेस करें। यहाँ सप्लायर के कैश मेमो की तारीख टाइप करें। अब एंटर प्रेस करें। पार्टी अकाउंट नेम के आगे पार्टी का नाम सेलेक्ट करना होगा। यहाँ समझने की बात यह है कि यदि हम कोई माल खरीदते समय ही कैश या बैंक के चेक से पेमेंट कर देते हैं तो यहाँ पार्टी अकाउंट नेम में हमने कैश या बैंक जिस भी माध्यम से पेमेंट किया है वो अकाउंट सिलेक्ट करना होगा। और यदि हमने ये माल किसी से उधार यानी क्रेडिट पर लिया है तो यहाँ जिस सप्लायर से उधार खरीदा है उसका अकाउंट सेलेक्ट करना होगा। हमने ये माल कैश पेमेंट देकर खरीदा है, इसलिए लिस्ट ऑफ लेजर अकाउंट्स में से हम कैश अकाउंट सेलेक्ट कर रहे हैं। एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पार्टी डिटेल्स विंडो आ रही है, इसमें सप्लायर की डिटेल्स डालें। यहाँ सप्लायर की डिटेल्स डालना जरूरी है क्योंकि भले ही हमने माल नकद खरीदा है पर किससे खरीदा है ये तो रिकॉर्ड में होना ही चाहिए। अब एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे। यहाँ परचेज लेजर के आगे परचेज अकाउंट सेलेक्ट करें, फिर एंटर प्रेस करें। हम नेम ऑफ आइटम्स में आ गए हैं।
यहाँ पर स्टॉक आइटम का नाम सेलेक्ट करना होगा। यदि आपने स्टॉक आइटम नहीं बनाया हुआ हो तो ऑल्टर और सी प्रेस करके बना लें, और यदि बना हुआ है तो स्टॉक आइटम के नाम का पहला अक्षर टाइप करें, जैसे हमने सोनी टीवी ट्वेंटी इंचेस के लिए टाइप किया एस। ऐसा करते ही राइट साइड में लिस्ट ऑफ स्टॉक आइटम्स में हमारे द्वारा टाइप किए गए अक्षर से शुरू होने वाले सभी नाम हाईलाइट हो रहे हैं। इसमें से आप आइटम का नाम सेलेक्ट कर लें। ऐसा करते ही आप क्वांटिटी फील्ड में आ जाएंगे। यहाँ आपने जो स्टॉक आइटम सिलेक्ट किया है वो जितनी क्वांटिटी में खरीदा है वो टाइप करें, फिर एंटर प्रेस करें। अब यहाँ पर उस आइटम का खरीद भाव टाइप करें। एंटर प्रेस करते ही देखिए अमाउंट फील्ड में स्टॉक आइटम का पूरा मूल्य आ गया है। एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ें। इसी तरह बिल में जितने भी स्टॉक आइटम्स आपने खरीदे हैं एक एक करके सभी को सिलेक्ट करके उनकी डिटेल्स दे दें और अंत में एंटर प्रेस करते हुए एंड ऑफ लिस्ट सिलेक्ट कर लें। एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ें और नरेशन में आप इस खरीद से संबंधित जो भी डिटेल्स देना चाहें वो टाइप कर दें और फिर एंटर प्रेस करते हुए इस वाउचर को एक्सेप्ट कर लें। अभी हमने जो वाउचर बनाया, आइए उसका प्रिंट प्रीव्यू देख लेते हैं। उसके लिए पेज अप की प्रेस करें। देखिए हमने जो वाउचर अभी सेव किया था वो दिखाई पड़ रहा है। अब आप यहाँ ऊपर हॉरिजॉन्टल बटन बार देख रहे हैं, इसमें पहला ऑप्शन है प्रिंट। उसके लिए ऑल्टर और पी प्रेस करें। यदि यहाँ विद प्रिंट प्रीव्यू लिखा है तो ठीक है, और यदि ना लिखा हो तो ऑल्टर और आई प्रेस करें, फिर एंटर प्रेस करें। इस बिल को जूम करके देखने के लिए ऑल्टर और जेड प्रेस करें। देखिए पूरा बिल अच्छे से दिखाई पड़ रहा है। यहाँ आप देख सकते हैं हमारे पास जो बिल आया था और अभी हमने जो Item Invoice Mode में वाउचर बनाया है, दोनों बिल्कुल एक जैसे ही दिखाई पड़ रहे हैं। ये भी एक कारण था जिसके लिए हमने Item Invoice Mode का उपयोग किया था। अब बाहर आने के लिए एस्केप की का उपयोग करें। ध्यान रखें, purchase voucher में पार्टी अकाउंट नेम हमेशा ऊपर रहता है और इसमें यदि नगद देकर माल खरीदा है तो कैश अकाउंट, और यदि बैंक का चेक देकर माल खरीदा है तो बैंक अकाउंट, और यदि उधार यानी क्रेडिट पर माल लिया है तो माल देने वाले यानी सप्लायर का अकाउंट सिलेक्ट करना होता है। और इसके बाद परचेज लेजर आता है जिसमें हमेशा परचेज से संबंधित जो भी लेजर होगा वो सिलेक्ट करना होता है। आइए अब दूसरा transaction देख लेते हैं।
हमने अशोक ट्रेडर्स के इनवॉइस नंबर तीन एक ज़ीरो तारीख दो जुलाई दो हज़ार बीस से सोनी टीवी बीस इंचेस वाले पांच नग इक्कीस हजार रुपए प्रति नग के हिसाब से और सोनी टीवी तीस इंचेस वाले पांच नग इकतीस हजार रुपए प्रति नग के हिसाब से खरीदे, जिसका कुल बिल अमाउंट दो लाख साठ हजार रुपए है। सप्लायर ने हमें इसका जो इनवॉइस यानी क्रेडिट मेमो दिया है वो हम आपको दिखा रहे हैं। इसके पहले वाले transaction में हमने जो छह पॉइंट्स आपको बताए थे पहले वो चेक कर लें। यहाँ पहले से ही purchase voucher creation screen आ रही है। सबसे पहले एफ टू प्रेस करके यहाँ वाउचर की तारीख डालें। इसके बाद सप्लायर इनवॉइस नंबर में हम इनवॉइस देखकर उसका नंबर यहाँ पर टाइप कर रहे हैं। यहाँ इनवॉइस की तारीख टाइप करें। अब पार्टी अकाउंट नेम में हमें कैश, बैंक या जिस सप्लायर से उधार माल खरीदा है उसका अकाउंट सेलेक्ट करना होगा। हमने ये माल अशोक ट्रेडर्स से क्रेडिट में खरीदा है, इसलिए लिस्ट ऑफ लेजर अकाउंट्स में से हम अशोक ट्रेडर्स का अकाउंट सेलेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पर हम आपको एक महत्वपूर्ण बात बता रहे हैं। मान लीजिए अशोक ट्रेडर्स का लेजर सिलेक्ट करते ही हमें ये ध्यान आया कि हमने अशोक ट्रेडर्स का जो लेजर बनाया हुआ है वो सन्ड्री डेटर्स ग्रुप के अंतर्गत बनाया है, जबकि ये हमारा सप्लायर है, हम इससे माल खरीद रहे हैं, तो इसका लेजर सन्ड्री क्रेडिटर्स में होना चाहिए। तो हम बैक स्पेस की से पार्टी के नाम पर जाएंगे और कंट्रोल और एंटर प्रेस करेंगे। ऐसा करते ही लेजर ऑल्टरेशन विंडो आ जाएगी। यहाँ से हम इस लेजर में जो भी चेंजेस करना चाहें वो कर सकते हैं। हम अंडर में सन्ड्री क्रेडिटर्स कर रहे हैं और इस विंडो को एक्सेप्ट कर रहे हैं। ध्यान रखें, Tally में काम करते समय बीच में यदि आप किसी भी ledger, group, stock item, stock group इत्यादि में कुछ अल्टरेशन करना चाहते हो तो वो कंट्रोल और एंटर प्रेस करके कर सकते हैं। विंडो को एक्सेप्ट करते ही हम पार्टी डिटेल्स पर आ गए हैं और यहाँ आप देख रहे हैं कि हमने जिस सप्लायर का लेजर सिलेक्ट किया था उसका लेजर बनाते समय हमने जो डिटेल्स दी थी वो यहाँ पर दिखाई पड़ रही हैं, यानी हमें कोई डिटेल्स देने की जरूरत नहीं है। एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर परचेज लेजर के आगे परचेज अकाउंट सेलेक्ट करें, एंटर प्रेस करें। ये हम नेम ऑफ आइटम्स में आ गए हैं। अब यहाँ स्टॉक आइटम का नाम सेलेक्ट करना होगा, उसके लिए स्पेस बार प्रेस करेंगे। ऐसा करते ही राइट साइड में लिस्ट ऑफ स्टॉक आइटम्स आ जाएगी, जिसमें स्टॉक आइटम के नाम के साथ ही वो आइटम अभी कितनी क्वांटिटी में स्टॉक में है ये भी लिखा होगा। लिस्ट में से आप आइटम का नाम सेलेक्ट कर लें।
नाम सेलेक्ट करते ही क्वांटिटी फील्ड में पहुंच जाएंगे। यहाँ पर जो भी स्टॉक आइटम सेलेक्ट किया है उसकी जितनी क्वांटिटी खरीदी है वो टाइप करें। एंटर प्रेस करते ही देखिए रेट फील्ड में अपने आप रेट आ रहे हैं। ये वो रेट हैं जो इससे पहले वाली परचेज में लिए थे। यदि ये ठीक हैं तो एंटर प्रेस करके आगे बढ़ें और यदि ये गलत हैं तो सही रेट टाइप करके आगे बढ़ें। देखिए अमाउंट फील्ड में स्टॉक आइटम का पूरा मूल्य आ गया है। एंटर प्रेस करके इसी तरह बिल में जितने भी स्टॉक आइटम्स आपने खरीदे हैं एक एक करके सभी को यहाँ सेलेक्ट कर लें। अंत में एंटर प्रेस करते हुए एंड ऑफ लिस्ट कर लें। नरेशन में आप इस खरीद से संबंधित जो भी डिटेल्स देना चाहें वो टाइप कर दें और फिर इस वाउचर को एक्सेप्ट कर लें। आइए अब एक और transaction फटाफट कुछ नया सीखते हुए रिकॉर्ड कर लेते हैं। हमने अशोक ट्रेडर्स के इनवॉइस नंबर चार एक ज़ीरो डेटेड इकतीस जुलाई दो हज़ार बीस से तीस हजार रुपए प्रति नग के हिसाब से एक टन वाले पांच गोदरेज ए सी एक लाख पचास हजार रुपए में उधार खरीदे। यहाँ पहले से ही purchase voucher creation screen आ रही है। सबसे पहले एफ टू प्रेस करके जिस तारीख में transaction हुआ है वो तारीख टाइप करें। अब सप्लायर बिल नंबर डालें, सप्लायर्स बिल डेट डालें, पार्टी अकाउंट नेम यहाँ पर डालना है। एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे। अब परचेज अकाउंट सेलेक्ट करें और नेम ऑफ आइटम डाल दें। यहाँ हम जो एक नई बात समझाना चाहते हैं वो ये कि हमने जो स्टॉक आइटम खरीदा है वो और उसका स्टॉक ग्रुप दोनों ही हमारी कंपनी में नहीं बने हुए हैं। तो यहाँ transaction रिकॉर्ड करते वक्त ही उन्हें कैसे बना सकते हैं ये देखते हैं। जैसे कि आप जानते ही हैं, नया स्टॉक आइटम बनाने के लिए ऑल्टर और सी प्रेस करें, आइटम का नाम टाइप करें। अंडर में हमारे पास सिलेक्ट करने के लिए स्टॉक ग्रुप नहीं है तो उसे भी यहीं से बना सकते हैं और उसके लिए फिर से ऑल्टर और सी प्रेस करेंगे। ग्रुप का नाम दें। अंडर में आप जिस भी ग्रुप या प्राइमरी में इस ग्रुप को बनाना चाहते हैं उसे सिलेक्ट करें और फिर एक एक करके दोनों विंडोज को एक्सेप्ट कर लें। क्वांटिटी डालें, रेट डालें। यदि बिल में एक से ज्यादा आइटम्स हैं तो इसी तरह सभी को एक एक करके सिलेक्ट कर लें। एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे, नरेशन डालें और अंत में इस वाउचर को एक्सेप्ट कर लें। इस वीडियो में हमने purchase voucher के बारे में बताया। इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सेल्स वाउचर क्या है और उसमें transaction कैसे रिकॉर्ड करते हैं।